बात करते हैं चात्रसंग चुनाव की जिसकी तारीख का ऐलान कर दिया गया है तो इस बार जो चुनाव है वो दो चर्ड़ों में होगा और इस कड़ी में आज राजस्थान उनलसिटी में चुनाव कैथी सूचना जारी होगी और इसके बाद आचार सनहिता लगेगी जिसके बात किसी भी स्टुडेंट को विश्वध्याले परिसर में बिना आई कार्ड के प्रवेश नहीं दिया जाएगा साथी उनलसिटी के में गेट पर पॉलिस हर वाहन की कड़ी चकिंग करेगी तो बाहरी स्टुडेंट्स का प्रवेश भी रोका जाएगा तो तारीखों का अयलान हो चुका है तो वही दूस्री तरफ शक्ती प्रदर्शन भी लगातार जारी है ABVP और NSUI के तरब से कल ABVP ने प्रदर्शन किया था जिसके बाद आझ NSUI के तरब से भी जवाब दिया जाएगा आज NSUI अपना शक्ती प्रदर्शन करेगा हाला कि कल जो कारिकरम था है बीवीपी का उसकोले करसवाल भी उठाय जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि बाहरी चात्रों को इखठा किया गया था बीवीपी की तरब से या तक कि स्कूली स्टुडेंट्स को भी लाया गया था उस भीर में लेकिन अपनी अपनी बाते हैं अपने अपने मुद्दे हैं अपने अपने वादे हैं दावे हैं और हर तरफ अब चुनावी रंगत चाहे वो कॉलेजिस की बात करें या विश्विद्याले परिसर की किसी भी कैंपस की बात करें हर तरफ ये चुनावी रंग दिखाई दे रही है और आप देख सकते हैं कि चात्र कितना उत्साहित हैं और तारीख के एलान के साथ ये चुनावी सरगर्मी बहुत बढ़ गई है बिल्कुल तो चात्र संग के जो उमीदबार हैं वो यहाँ पर एक जुट भी हो गए हैं कल कि अगर बात करें तो कल एबीविपी ने यहाँ पर एक रैली निकाली युनिवर्स्टी के भीतर ही और इस दुरान शक्ती प्रदर्शन बतार यहाँ पर दिखाया गया वहीं अगर नस्युआ की बात करें तो आज नस्युआ अपनी ताकत यहाँ पर दिखाने वाली है तो बहुत समय से इंतिजार था यहाँ पर कि कब छात्र संग चुनावों को लेकर तारिकों का अलान होगा और उसके बाद कब उमीदवारी जो अपनी पेश यहाँ पर कर रहे हैं वो कि अब हर कोई अपना हाँ पर शक्ती प्रदर्शन दिखाएगा लेकिन आज इस तरह से नस्युआ का कारिकरम है रैली है इसके पहले भी रितू हमने कुछ वक्त पहले देखा था कि किस तरह से नस्युआ के कारिकरता सलक पर उत्रे थे तब बहुत ऐसी विकट इस्तिती बन पुलिस के लिए कि पुलिस को वाटर कैनन का भी इस्तिमाल करना पड़ा था लाठी चार्ज भी करना पड़ा था जस पर सवाल भी उठे थे लेकिन आज जब फिर से नस्युआ के कारिकरता सलक पर होंगे तो ये रैली क्या शांती पूर्ण धंग से होगी या फिर पिछली ये कारे करता किया आज शांती पूर्ण धंग से ही अपनी रैली निकालेंगे या फिर वही हालात? बिल्कुल मदन जैसे ही तारीकों का अहलान हुआ और आज के अगर बात करें तो फुलाल यूनिवर्स्टी में किस तरह की हलचल देखने को मिल रही है? तो यूनिवर्सिटी में आज सवेर से यहमा जैमी का माहूल है और इदर रहने शुए ही ने रैली का अलान कर दिया इसे देखते हुए आज जोर्दार माहूल का पड़ा हाई हुआ चाले बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए